नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar का चौथा Vande Bharat का trial पूरा, अवैध चुनावी खर्च को लेकर Bihar में निगरानी शुरू। Bhojpuri Film Awards की घोषणा, ये बने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और अभिनेत्री। Bihar की ये दो महिलाएं दुनिया के सबसे साहसिक rally में हुई शामिल। Sunil Gavaskar ने भारतीय कप्तान को सीरीज को लेकर दी अहम सलाह। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar का चौथा Vande Bharat का trial पूरा। Bihar के सीतामढ़ी से राम जन्मभूमि अयोध्या के बीच शुरू होने वाली Vande Bharat ट्रेन के परिचालन को लेकर नई जानकारी सामने आई है, जिसके तहत इस ट्रेन का trial 24 दिसंबर 2023 को पूरा हो चुका है। वहीं अब बहुत जल्दी रेलवे के द्वारा इसके परिचालन की तारीख की घोषणा कर दी जाएगी। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस ट्रेन के परिचालन की शुरुआत अगले वर्ष यानी कि वर्ष 2024 के 14 जनवरी से किया जाएगा। इसके लिए रेलवे की ओर से पूरी तैयारी कर ली गई है। वहीं बीते दिन हुए trial रन के दौरान रेलवे के उच्च अधिकारियों के द्वारा सारी चीज जांच कर ली गई है। मालूम हो कि इस ट्रेन के परिचालन की शुरुआत होने की खबर बीते दिन से काफी चर्चा का विषय बनी हुई थी। आज है Tulsi पूजन दिवस, जाने इसका महत्व। आज के दिन यानी कि 25 दिसंबर को Tulsi पूजन दिवस मनाया जा रहा है। बता दें कि आज के दिन सनातन धर्म में Tulsi का पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Tulsi में देवी लक्ष्मी का आवास होता है और उनकी पूजा करने से सुख समृद्धि मिलती है। अगर इसके महत्व की बात करें तो शास्त्रों में दी गई जानकारी के अनुसार प्रत्येक दिन Tulsi पूजन करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और परिवार में आ रही कई प्रकार की समस्याएं दूर हो जाती है। वहीं भगवान विष्णु को भी Tulsi बहुत प्रिय है। ऐसे में हर दिन Tulsi की उपासना करने से भगवान विष्णु भी खुश होते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। अवैध चुनावी खर्च को लेकर Bihar में निगरानी शुरू। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग के द्वारा राज्य में बेहिसाब खर्च करने वाले संसदीय क्षेत्रों को चिन्हित करने की पहल शुरू कर दी गई है और साथ ही इसको लेकर पुलिस मुख्यालय के एडीजी, एडीजी ईओयू, विशेष निगरानी इकाई, नोडल पदाधिकारी, निर्वाचन व्यय, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग, आयकर महानिदेशक, नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो के जोनल निदेशक, प्रवर्तन निदेशालय के संयुक्त निदेशक एवं एजीएम एसएलबीसी के कोऑर्डिनेटर को पत्र लिखा गया है, जिसमें इन सभी अधिकारियों को चुनाव खर्च को लेकर संवेदनशील निर्वाचन क्षेत्र की विस्तृत रिपोर्ट तैयार करने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष 2022 से लोकसभा चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी की चुनावी खर्च की सीमा पंचानवे लाख निर्धारित कर दी गई है। Bihar में Corona का तीसरा केस मिला, स्वास्थ्य विभाग तैयार। एक बार फिर से Corona के मामलों में बढ़ोतरी होते जा रही है। बता दें कि अब Bihar में भी लंबे समय के बाद Corona ने दस्तक दे दी है। दो दिन पहले Bihar की राजधानी पटना में Bihar के दो अलग अलग जिले के Corona मरीज पाए गए। वहीं अब गोपालगंज में भी एक महिला Corona संक्रमित पाई गई है। ऐसे में अब इन परिस्थितियों को देखते हुए Bihar में स्वास्थ्य विभाग के द्वारा तैयारियां कर ली गई है। सरकारी अस्पतालों में मरीजों के लिए बेड रिजर्व कर दिया गया है और साथ ही आईसीयू बेड भी सीमित संख्या में तैयार कर लिए गए हैं। State surveillance officer doctor Ranjit Kumar के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि विगत दिनों में राज्य में Corona जांच की संख्या दोगुनी हो गई है और 5000 सैंपलों की जांच की जा रही है।
Bhojpuri film awards की घोषणा, ये बने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और अभिनेत्री। तेईस दिसंबर की रात मुंबई के कांदीवली में 18वें Bhojpuri Film Awards 2023 का भव्य आयोजन किया गया। बता दें कि इस आयोजन में आगत अतिथियों द्वारा कुल 23 कैटेगरी में कलाकारों और तकनीशियनों को अवार्ड से नवाजा गया, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में अरविंद अकेला कल्लू को अवार्ड से नवाजा गया, तो वहीं सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए आम्रपाली दुबे को अवार्ड से नवाजा गया। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के रूप में प्रमोद शास्त्री और सर्वश्रेष्ठ पीआरओ के रूप में रंजन सिन्हा को नवाजा गया है। मालूम हो कि इस अवार्ड शो में मुख्य अतिथि के रूप में अमित भाई चावड़ा, नेता प्रतिपक्ष गुजरात विधानसभा और विशिष्ट अतिथि के रूप में महेश राजपूत, महासचिव एमपीसीसी गुजरात भी शामिल हुए। चार दिवसीय physiotherapy का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन संपन्न। Innovation and integration shaping the future of global physical therapy theme पर आयोजित किए गए चार दिवसीय physiotherapy का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन खत्म हो चुका है, जिसका उद्घाटन एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर एम श्रीनिवास ने दीप प्रज्वलित कर किया था। इस सम्मेलन में देश विदेश से लगभग 1200 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। वहीं इस सम्मेलन में 100 से ज्यादा रिसर्च पेपर का प्रेजेंटेशन दिया गया। बता दें कि इस physiotherapy सम्मेलन में कोविड उन्नीस में physiotherapy विभाग के महत्व पर चर्चा की गई। इस कार्यक्रम में सह सचिव डॉक्टर प्रभात रंजन एवं कोषाध्यक्ष डॉक्टर पिंटू एवं डॉक्टर सलेश ने व्यवस्थापक के तौर पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। डॉक्टर राजीव अग्रवाल ने स्पीकर एवं गेस्ट का अभिवादन किया। देश विदेश के लोगों को समाज में उत्कृष्ट कार्य करने वालों को सम्मानित किया गया। इस सम्मेलन में Bihar कोऑर्डिनेटर डॉक्टर सुजीत कुमार ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। Patna-Gaya रेलखंड पर बनेगा Underpass. बहुत जल्द ही Patna-Gaya रेलखंड पर तीन रेलवे Underpass और तीन आरसीसी रैंप फुट ओवरब्रिज का निर्माण किया जाएगा। बता दें कि इसके लिए रेलवे बोर्ड के द्वारा स्वीकृति दे दी गई है। मालूम हो कि रेलवे के Underpass के निर्माण पर अपने हिस्से का छह करोड़ चौंतीस लाख उनचास हजार करोड़ और एक आरसीसी रैंप वाला फुट ओवरब्रिज के निर्माण पर तीन करोड़ उन्नीस लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। इस बारे में सांसद रामकृपाल यादव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि कुल अट्ठाईस दशमलव छह एक एक करोड़ रुपए की लागत से Patna-Gaya रेलखंड के नथोपुर रोड, कुरथौल, धन्नूचक और महुली में Underpass तथा परथू पोटही, गुरपतिचक, नंदवा और भनुआ में आरसीसी रैंप वाला फुट ओवरब्रिज का निर्माण किया जाएगा। Bihar की दो महिलाएं दुनिया के सबसे साहसिक रैली में हुई शामिल। Bihar की दो महिलाएं मंगोली रैली में शामिल हुई है। बता दें कि यह रैली दुनिया की सबसे साहसिक रैलियों में से एक है। इनमें से एक का नाम अनुभा वर्मा और एक का नाम मनीषा मिश्रा है। इन दोनों ने ही अपने साथी पूजा शर्मा के साथ दो महीने में तैंतीस देशों में इकतीस हजार किलोमीटर की दुर्गम यात्रा की। बता दें कि पूजा ब्रिटेन की निवासी है। ऐसे में यह भारत की पहली टीम बन चुकी है जिन्होंने Mongol rally poles of inconvenience दो हज़ार तेईस में भाग लिया है। अपने सफर के दौरान उन्होंने यूरोप और एशिया के कई दुर्गम इलाकों का सफर पूरा किया और आठ समुद्रों और महासागरों को भी पार किया। बता बता दें कि अपने से किए गए दावे के सबूत के रूप में उन्होंने कई चीजें रखी, जिनमें होटल बिल, चालान, यात्रा की dash cam recording, Google timeline आदि शामिल है।
Christmas पर जानिए Bihar के सबसे पुरानी चर्च का इतिहास। आज यानी कि 25 दिसंबर को Christmas को लेकर चारों तरफ धूम देखने को मिल रही है। गिरजाघरों में प्रार्थना का आयोजन किया जा रहा, वहीं सामानों से बाजार भी सजा हुआ है। बाजार में Christmas ट्री बिक रहे हैं। आज के दिन ईसाई समुदाय के लोग अपने घरों को भव्य तरीके से सजाते हैं। वहीं अगर हम आज के दिन Bihar के सबसे पुराने चर्च के बारे में बात करें तो Bihar की राजधानी पटना में सबसे पुराना चर्च स्थित है। इसे पादरी के हवेली के नाम से जाना जाता है। जानकारी के अनुसार इस चर्च की स्थापना अंग्रेजों के द्वारा की गई थी। इस चर्च की इमारत काफी सुंदर है। यह अंग्रेजों की कला की एक पहचान है। बताया जाता है कि इस चर्च की आकृति का निर्माण कोलकाता से आए कारीगर के द्वारा किया गया था। वहीं मीर कासिम के साथ युद्ध में इस चर्च को नुकसान भी पहुंचा था। इस चर्च में एक घंटा है जो आकर्षण का मुख्य केंद्र है। एक सौ इक्यावन लीटर विदेशी शराब के साथ एक तस्कर गिरफ्तार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिशें की जा रही हैं। बता दें कि ताजा मामला Bihar के पूर्णिया का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस के द्वारा किए जा रहे वाहन चेकिंग के दौरान नगर थाना क्षेत्र के काझा कोठी से होते हुए चंपा नगर की ओर जा रही एक कार से एक सौ इक्यावन लीटर विदेशी शराब जब्त किया गया और साथ ही पुलिस के द्वारा एक व्यक्ति की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान मिथिलेश कुमार मेहता के रूप में की गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार जिस तस्कर की गिरफ्तारी की गई है वह पिछले कई महीनों से शराब की तस्करी करता आ रहा था। आदेश न मानने पर नौ हेडमास्टर के खिलाफ एक्शन। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा Bihar की शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए कई अहम कदम उठाए जा रहे हैं। बता दें कि एक बार फिर से नौ हेडमास्टर पर विभाग की बात न मानने के कारण गाज गिरी है। ये सभी हेडमास्टर सुपौल के हैं। बता दें कि इस मामले को लेकर मिली जानकारी के अनुसार राज्य के सरकारी स्कूलों में शौचालय और क्लासरूम के निर्माण कार्य के लिए सभी स्कूलों को राशि आवंटित की गई थी, लेकिन विभाग के द्वारा कई बार आदेश दिए जाने के बाद भी नौ हेडमास्टर्स के द्वारा स्कूलों में शौचालय और क्लासरूम के निर्माण कार्य की शुरुआत नहीं की गई। ऐसे में अब इन सभी हेडमास्टर्स को सस्पेंड करते हुए उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई करने की अनुशंसा कर दी गई है। JDU ने इस वजह से कैंसिल किया कर्पूरी जयंती कार्यक्रम। JDU के द्वारा Bihar की राजधानी पटना में प्रस्तावित कर्पूरी जयंती कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया है। बता दें कि यह कार्यक्रम 24 जनवरी 2024 को पटना के वेटरनरी कॉलेज मैदान में आयोजित किया जाने वाला था। वहीं अब इस कार्यक्रम को स्थगित करने को लेकर Bihar प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा के द्वारा सवाल का जवाब देते हुए कहा गया कि इस कार्यक्रम को ठंड की संभावना को ध्यान में रखते हुए स्थगित कर दिया गया है। ऐसी उम्मीद थी कि इस कार्यक्रम में करीब तीन लाख लोग शामिल होंगे, लेकिन इन्हें कहाँ ठहराया जाए यह समस्या थी। ऐसे में इस बारे में उच्च स्तर पर बैठक कर कार्यक्रम को स्थगित किए जाने का निर्णय लिया गया है। JDU में फूट को लेकर सीएम नीतीश का बयान। बीते कुछ दिनों से लगातार ऐसी खबरें चल रही थी कि Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के द्वारा ऐसा दावा किया जा रहा है कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी JDU में फूट पड़ गई है।
वहीं अब इस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि सुशील मोदी कुछ भी बोलते हैं ताकि इसका उनकी पार्टी में उन्हें फायदा मिल सके, हालांकि उन्हें इससे फायदा होने वाला नहीं है। उन्होंने कहा कि कौन क्या बोलता है हम ध्यान नहीं देने जा रहे हैं। आजकल कुछ लोग जो मन में आता है वो बोलता है ताकि उसको उसका लाभ मिले। छोड़िए, किसी को कोई लाभ नहीं मिलने वाला। हमारी पार्टी में कोई इधर उधर नहीं है, हमारी पार्टी में सब एकजुट, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग एक साथ मिलकर सब कुछ अच्छे से कर रहे हैं। Sunil Gavaskar ने भारतीय कप्तान को सीरीज को लेकर दी अहम सलाह। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा पहली बार किसी सीरीज में टीम इंडिया की कप्तानी करने जा रहे हैं। एसएमएस को लेकर Sunil Gavaskar के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स से बात करते हुए रोहित शर्मा को अहम सलाह दी गई है। उन्होंने कहा कि सीरीज में जीत हासिल करने के लिए रोहित शर्मा को सबसे पहले अपनी मानसिक स्थिति को टेस्ट मैच की स्थिति में बदलना काफी अहम है। इससे पहले रोहित वनडे में बल्लेबाजी कर रहे थे, जहां उन्होंने सोचा था कि पहले दस ओवर में वह आक्रामक भूमिका निभाते हुए जितना संभव हो सके उतना स्कोर बनाएंगे। वर्ल्ड कप में रोहित की यह सोच थी जिसे हमने मैदान में देखा। अब टेस्ट क्रिकेट में रोहित को अपनी सोच में बदलाव करते हुए पूरा दिन बल्लेबाजी करने के बारे में सोचना होगा। अगर रोहित पूरा दिन बल्लेबाजी करेंगे तो वह साफ तौर पर अपने बल्ले से बड़े शॉट्स खेल सकते हैं और अपनी पारी को एक सौ पचास से ज्यादा पर खत्म कर सकते हैं। ऐसे में भारत का स्कोर तीन सौ या तीन सौ पचास से अधिक होगा। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य छह रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात आठ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव एक चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव आठ छह रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव एक तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, सीतामढ़ी से अयोध्या के लिए शुरू होने वाली Vande Bharat ट्रेन का ट्रायल रन कब किया गया? ऑप्शन ए चौबीस दिसंबर 2023, ऑप्शन बी तेईस दिसंबर 2023, ऑप्शन सी बाईस दिसंबर 2023, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चौबीस दिसंबर 2023। अगला सवाल, JDU के द्वारा Bihar की राजधानी पटना में प्रस्तावित Karpuri Jayanti कार्यक्रम कब किया जाने वाला था? ऑप्शन ए बाईस जनवरी 2024, ऑप्शन बी तेईस जनवरी 2024, ऑप्शन सी चौबीस जनवरी 2024, ऑप्शन डी पच्चीस जनवरी 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी चौबीस जनवरी 2024। अगला सवाल, वर्ष 2022 से लोकसभा चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी की चुनावी खर्च की सीमा कितनी निर्धारित की गई है? ऑप्शन ए पचास लाख, ऑप्शन बी पैंसठ लाख, ऑप्शन सी पचहत्तर लाख, ऑप्शन डी पंचानवे लाख।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पंचानवे लाख। अगला सवाल, अठारहवें Bhojpuri Film Awards 2023 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे दिया गया? Option A Arvind Akela Kallu, option B Pramod Shastri, option C Ranjan Sinha, option D Amrapali Dubey. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी प्रमोद शास्त्री। अगला सवाल, अनुभा वर्मा और मनीषा मिश्रा ने अपनी साथी पूजा शर्मा के साथ दो महीने में कितने किलोमीटर की दुर्गम यात्रा की? ऑप्शन ए इकतीस हजार किलोमीटर, ऑप्शन बी इकतालीस हजार किलोमीटर, ऑप्शन सी इक्यावन हजार किलोमीटर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए इकतीस हजार किलोमीटर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है रवि कुमार राम, जितेंद्र ठाकुर, नन्नू गोलू कुमार, सदुल्लाह बलवी, नौशद राजा, रोहित कुमार पाल, मोहम्मद शकील, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान, कृष्ण कुमार यादव, धीरेन्द्र कुमार, ऋषिदेव, राजकिशोर महतो, बाबूलाल मरांडी, रविशंकर, अनमोल कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Tulsi पूजन दिवस और Christmas को लेकर आपकी तरफ कैसा माहौल है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।